आज हम बनाएंगे पत्ता गोभी और आलू की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सब्जी। हम इस सब्जी को सिर्फ घर में रखे बेसिक से मसालों से ही बनाकर तैयार करेंगे। कोई भी अलग से मसाले नहीं डालेंगे, फिर भी हमारी पत्ता गोभी आलू की सब्जी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगी। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर 500 ग्राम पत्ता गोभी ली है और पत्ता गोभी को मैंने इस तरह से पतला पतला काट कर दो से तीन पानी में अच्छे से धो लिया है। साथ ही मैंने यहाँ पर चार मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं। आलू को मैंने छीलकर धोकर इस तरह से छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अब हम एक कढ़ाई लेंगे और इसमें चार से पाँच टेबल स्पून तेल डाल देंगे। तेल को हम गर्म कर लेंगे और जब तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें एक टीस्पून ज़ीरा, साथ ही हम इसमें हाफ टी स्पून सरसों के दाने डाल देंगे। साथ ही हम इसमें एक से दो पिंच हींग डाल देंगे और इन्हें कुछ सेकंड के लिए क्रैकल होने देंगे। और जब ज़ीरा हल्का क्रैकल हो जाएगा तो हम इसमें कटी हुई प्याज डाल देंगे। मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ की प्याज ली है। अगर आप यहाँ पर प्याज को काट कर नहीं डालना चाहते हैं तो आप यहाँ पर प्याज का पेस्ट बनाकर भी डाल सकते हो। अब हम प्याज को सॉफ्ट हो जाने तक दो मिनट के लिए भून लेंगे। और ये लीजिए, हमने प्याज को सॉफ्ट हो जाने तक भून लिया है। अब हम इसमें एक टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे और इसे भी इसका कच्चापन जाने तक एक से दो मिनट के लिए प्याज के साथ में भून लेंगे। और यहाँ पर हमने लहसुन अदरक को भी अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें कटे हुए टमाटर डाल देंगे। मैंने यहाँ पर बड़े साइज़ के दो टमाटर लिए हैं। साथ ही हम इसमें बारीक कटी हुई एक हरी मिर्च डाल देंगे। और अब हम इसमें एक टीस्पून नमक डाल देंगे। नमक पहले डालने से टमाटर जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और टमाटर को प्याज के साथ में एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे। और ये लीजिए, हमने टमाटर को भी प्याज के साथ में दो मिनट के लिए भून लिया है। अब हम इसमें मसाले पाउडर ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पर एक टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, साथ ही हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और इसी के साथ एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर लिया है। ये है कम तीखी होती है, इसे हम सिर्फ कलर के लिए डालते हैं। आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हो। साथ ही मैंने यहाँ पर एक टेबल स्पून भरकर धनिया पाउडर लिया है। अब हम इसमें चार से पाँच टेबल स्पून पानी डाल देंगे। पानी डालने से मसाले तले में नहीं लगेंगे और ये अच्छे से फूल भी जाएंगे। अब हम सारे मसालों को मीडियम फ्लेम पर कंटिन्यू चलाते हुए पाँच से छः मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। और ये लीजिए, मसालों को भूनते हुए छः मिनट हो गए हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं मसालों में से ऑयल भी सेपरेट हो चुका है। और जब हम मसालों को अच्छे से भूनकर सब्ज़ी बनाते हैं तो हमारी सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होती है। अब हम इसमें कटे हुए सारे आलू डाल देंगे और आलू को मसालों के साथ में दो मिनट के लिए भून लेंगे। और ये लीजिए, हमने आलूओं को मसालों के साथ में अच्छे से भून लिया है। अब हम गैस की फ्लेम को एकदम लो पर कर देंगे और इसमें कटी हुई सारी पत्ता गोभी डाल देंगे।
और मैंने यहाँ पर सारी पत्ता गोभी कढ़ाई में डाल दी है। आप यहाँ पर देख सकते हैं पत्ता गोभी कढ़ाई में ऊपर तक आ रही है। तो हमें अब क्या करना है, कढ़ाई को ढक देना है और गैस की फ्लेम को मीडियम करके हमें इसे दो से तीन मिनट के लिए पकाना है। उससे क्या होगा, पत्ता गोभी थोड़ी सॉफ्ट होकर नीचे बैठ जाएगी। उसके बाद हम मसालों के साथ में पत्ता गोभी को अच्छे से मिक्स करेंगे। और यहाँ पर तीन मिनट हो गए हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं पत्ता गोभी थोड़ी सॉफ्ट हो गई है। अब हम पत्ता गोभी को मसालों के साथ में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक बार आप इस तरह से पत्ता गोभी आलू की सब्जी बनाकर देखिएगा, आपकी सब्जी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगी। और यहाँ पर हमने पत्ता गोभी को मसालों के साथ में अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम इसे ढक देंगे और गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो करके हम इसे 20 से 25 मिनट के लिए ढककर पका लेंगे। बीच बीच में एक से दो बार चला लीजिएगा, जिससे कि हमारी सब्जी तले में ना लगे। और यहाँ पर हमारी सब्जी को पकते हुए अभी 10 से 12 मिनट हो गए हैं। तो अब हम सब्जी को चम्मच से थोड़ा ऊपर नीचे कर लेंगे। यहाँ पर अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसे फिर से ढक देंगे और इसे अच्छी तरह से पकने देंगे। और इस तरह से हमारी सब्जी को पकते हुए 20 मिनट हो गए हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी सब्जी एकदम परफेक्ट बनकर तैयार है। अब हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। साथ ही हम इसमें हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर डाल देंगे। लास्ट में गरम मसाला पाउडर डालने से हमारी सब्जी का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। अब हम इन्हें भी अच्छे से मिला देंगे और इस पॉइंट पर हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। और ये लीजिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और शानदार हमारी पत्ता गोभी आलू की सब्ज़ी एकदम ज़बरदस्त बनकर तैयार है। और आपने देखा हमने इसे एकदम सिंपल तरीके से बनाकर तैयार किया है। और खाने में ये इतनी ज़्यादा टेस्टी है कि अगर आपने एक बार इस तरह से बना ली तो हर बार ऐसे ही बनाना पसंद करोगे। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ट्राई करने के बाद कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।